आइए देखते हैं स्टॉक मार्केट की ताज़ा खबरें। आज 10 मार्च 2023 है और जैसे हमने कल YouTube पे स्टॉक मार्केट का एनालिसिस किया था, जहां पे मैंने एक important concept of view building बनाया था और प्लस मैंने आपको क्लियरली कहा था कि मार्केट आज मॉर्निंग में ही गिरने वाला है, तो आप देखोगे ज़बरदस्त मॉर्निंग में गैप डाउन हो गया और लगभग 1% मार्केट नीचे गिरा। अगर आपने कल का मेरा शाम को YouTube Nifty bank Nifty का एनालिसिस नहीं देखा तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा डेफिनेटली देखना, क्योंकि वे बिल्डिंग का इंपॉर्टेंट कंसेप्ट वहां पे एक्सप्लेन किया है। अब आज की ताज़ा खबरें क्या है आइए देखते हैं। एंड बहुत इंपॉर्टेंट है कि जस्ट हमने व्यू बिल्ड ही नहीं किया तो आज हमने एनालिसिस भी सही किया Nifty के पुट का, बैंक Nifty के कॉल का, और एक गलत हो गया। एट the same time अगर आपको ऐसे इंट्राडे के एनालिसिस चाहिए तो आपको कहाँ मिलेंगे, तो डिस्क्रिप्शन में जो WhatsApp Community Link है वहाँ पे मिलेंगे। अब गलत हुआ इसका मतलब ये नहीं है कि बड़ा लॉस हो गया, ऐसे कुछ भी नहीं है। मीन्स मार्केट नीचे जाते जाते वापस जब पुल बैक हो गया तब हमने कहा कि लगभग आप कॉस्ट टू कॉस्ट या एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ निकल जाओ। तो पूरे दिन हमने प्रॉपरली कंसेप्ट के साथ ट्रेड किया और जो व्हाट्सएप कम्युनिटी में लोग थे उन्होंने अच्छा खासा एंजॉय भी किया। आगे देखते हैं कि आज का हमारा मेन एनालिसिस क्या है। यहाँ पे अगर आप देखोगे फाइनेंस नीचे गिरा है, सर्विसेज नीचे गिरी है और जो ऊपर है वो मिसलिनियस है। तो overall it's a weak market. Dixon ऊपर है, गेल, ऐसे कुछ पैटर्न नजर नहीं आ रहा है, तो anyways we will ignore it. Polycab एक अच्छी कंपनी है बट टॉप पे जाके एक बड़ा सेल आउट आता है तो मे बी उसके ही रीजन है। अगर आप यहाँ पे देखोगे जो भी स्टॉक्स गिरे हुए हैं इनका इतना कुछ बुरा न्यूज़ नहीं है, जस्ट ओवरऑल मार्केट गिरा है इसके लिए गिरे हुए हैं। तो अगर आपके कोई स्टॉक्स इसमें है तो फिलहाल ये temporary phase of sell out in market है। क्यों है ये भी हम डिस्कस करेंगे, तो उसके वजह से ही है, टेम्पररी है, चला जाएगा। हाँ, बट कल परसों नहीं, अच्छा खासा समय लगेगा। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कोई स्टॉक होल्ड कर रहे हैं कंटिन्यू करना। सेबी ने एक बहुत अच्छी अनाउंसमेंट की है, 20 लाख का रिवॉर्ड देंगे किसको, अगर मार्केट रेगुलेटर जो इलिसिव ऑफेंडर्स रहते हैं ना, फॉर एग्जांपल किसी ने आ, कर्जा लिया है और बाद में कह रहा है कि नहीं मुझे पैसा देने के मीन्स पैसा वापस करने के लिए आ, कुछ है ही नहीं असेट्स, या घर नहीं है, गाड़ी नहीं है। फॉर एग्जांपल विजय माल्या केस, जैसे कि बहुत सारे बैंक का कर्जा उनके पास था, but at the same time आप देखोगे तो लंदन में उनके अच्छे खासे बंगलोज थे, याट थे, ये बेच के भी पैसा आ सकता है ना। तो बस सेबी ने यही चीज़ को पकड़ लिया है। आ, सेबी क्या कह रही है कि अगर आप हमें बताओगे कि जो डिफॉल्टर्स है उनका मीन्स उनके जो assets, sharing information about the assets of defaulters, अगर आप शेयर करोगे हमें, हमारे, हमें कि डिफॉल्टर्स की प्रॉपर्टी कहाँ पे है, क्या है, और वो सही निकली तो सेबी 20 लाख का आपको इनाम देंगी। तो अगर आपके कोई प्रमोटर्स जो डिफॉल्ट हुए हैं, पहचान के हैं, जो भी है, तो आप ये न्यूज़ को डेफिनेटली देखना। ये सोर्स मिंट से है। आ, अब सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, Tata Technologies, a unit of Tata Motors, ये सेबी से अप्रूवल ले चुकी है। मीन्स इन्होंने they have asked SEBI for approval for IPO. Okay, अभी तक अप्रूवल मिला नहीं है, इन्होंने पूछा है हमें आईपीओ के लिए अप्रूवल दे दो। टाटा टेक्नोलॉजीज क्या करती है, तो टाटा टेक्नोलॉजीज जो इंजीनियरिंग में ज़्यादा रोल प्ले करती है। अगर आपको ऑटो रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट या कुछ कंसेप्ट्स बनाना है तो टाटा टेक्नोलॉजीज वो बना के देती है। तो बहुत इंटरेस्टिंग होगा। इससे क्या होगा कि टाटा मोटर्स की जो शेयर वैल्यू है अनलॉक होगी। कैसे होगी? क्योंकि आ, देखो मेजर होल्डिंग्स जो प्रमोटर्स है वो टाटा मोटर्स है। अब जब Tata Technologies independently list down होगी और अगर वो प्रॉफिटेबल कंपनी रही तो टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर्स ऊपर जाएँगे प्राइस, और उसका बेनिफिट किसको होगा? इनडायरेक्टली टाटा मोटर्स को होगा। तो इसको वैल्यू अनलॉकिंग भी कभी-कभी कहते हैं। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने सेविंग अकाउंट्स इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है लगभग six point seven five percent. तो यहाँ पे देखोगे तो डायरेक्ट इससे, अ, इस, अ, जो इंडसइंड ये आईडीएफसी बैंक है इनको डायरेक्टली कुछ फायदा नहीं होगा सेविंग अकाउंट पे अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया, क्योंकि उनके जो, अ, कस्टमर्स है उनको ज़्यादा ब्याज देना पड़ेगा, तो इस तरीके से तो उनको, अ, कम प्रॉफिट होगा। बट क्योंकि बहुत सारे लोग आके सेविंग अकाउंट्स ओपन करेंगे, ये इनडायरेक्ट बेनिफिट है, तो रेवेन्यू बढ़ेगा डेफिनेटली और उसके कारण प्रॉफिट बढ़ेगा। बट अगर एग्जिस्टिंग आप देखोगे तो इनके जेब से पैसा ज़्यादा जाएँगे। थोड़ा सा ट्रिकी है, बट आपको समझना पड़ेगा कि जब इंटरेस्ट रेट सेविंग अकाउंट पे कोई बढ़ाते हैं बैंक, तो बहुत सारे सेविंग अकाउंट्स आते हैं, ओवरऑल बैंक को अच्छा खासा प्रॉफिट होता है। आ, आज की न्यूज़ क्या है, ग्लोबल न्यूज़ आप देखोगे bank lose billions of value after tech lender SVB stumbles. ये नॉर्मली, अ, टेक्नोलॉजी कंपनीज को जो है एसवीबी वो लोन देती है या, अ, पैसे देती है, और आप देखोगे, अ, उन शेयर्स कितना गिरा है, 60.41 डिक्रीज। और क्यों? Uh, a swath of US banks after the technology focused lender said it lost nearly 2 billion selling assets following a larger than expected decline in deposits. तो इनका बेसिकली दो बिलियन का प्रॉब्लम हो गया और उसके वजह से यूएस बैंक जिन्होंने इनको लैंड किया था उनको भी तकलीफ हो गई। तो ये कुछ ना कुछ डेफिनेटली आप देखोगे यूएस मार्केट में थोड़ा बहुत इम्पैक्ट, ज़्यादा नहीं होते रहेगा। टेम्पररी बैंकिंग सेक्टर यूएस में थोड़े से डाउन हो सकते हैं। European stock futures sharply lower, अभी रीजन क्या है तो आज यूएस के पेरोल का डेटा है और यूएस पेरोल का डेटा या फिर जॉब ऑफर डेटा कैसे लोग देखते हैं ये मैं आपको बताता हूँ कि अगर पेरोल का कम डेटा आ गया, यानी कि कम लोग हैं जो जॉब पे लगे हैं ना, तो नॉर्मली क्या होता है, आइदर रिसेशन करके माना जाता है स्टॉक और मार्केट नीचे गिर जाता है, और अगर ज़्यादा लोगों को नौकरी लगी है तो इकोनॉमी बूम हो रही है तो इसके लिए मार्केट ऊपर जाता है। बट लास्ट टाइम यूएस के लोगों ने क्या किया, यूएस मार्केट ने, कि इन्होंने समझा कि चलो अभी जॉब्स तो कम हो गए, यानी कि इन्फ्लेशन कम होगा, ग्रोथ भले हो ना हो इन्फ्लेशन कम होगा, तो ये खुश हो गए और इन्होंने जाके स्टॉक मार्केट को ऊपर बढ़ाया। तो ये कभी मार्केट अपने हिसाब से ये पेरोल डेटा का एनालिसिस करते रहता है, बट लॉजिक जो है वो मैंने बताया है वही चलता है most of the time. Jobs बढ़े, इकोनॉमी ग्रो हो रही है, स्टॉक मार्केट ऊपर जाएगा, जॉब्स कम हुए, रिसेशन आ रहा है, स्टॉक मार्केट नीचे जाएगा। ओके, अब आज का जो आप देखोगे ना, सबसे पहला ट्रेड हमने 15 मिनट्स के चार्ट पे लिया था, बट ये 5 मिनट्स का है। यहाँ पे जैसे ही ब्रेकडाउन हो गया, ओके, हम नीचे के यहाँ तक एग्जैक्टली हमने एक अच्छा खासा पुट लिया और ये देखोगे एंट्री 120 की, टारगेट 140 का, एग्जैक्टली 145 तक जाके आया। और क्यों हमने 140 पकड़ा, क्योंकि यहाँ पे आप लेफ्ट साइड पे देखोगे तो सपोर्ट था और स्टॉप लॉस 99 का आप देखोगे पूरे इसमें ऊपर गया ही नहीं। बाद में यहाँ पे वापस बैंक Nifty का हमने एक अच्छा खासा कॉल एनालाइज किया और यहाँ पे हमने पुट एनालाइज किया था, बट नीचे जाके वापस ऊपर आया तो कॉस्ट टू कॉस्ट या थोड़ा सा लॉस में हम एग्जिट हो गए। तीन ट्रेड्स, दो अच्छे, एक छोटा सा कॉस्ट टू कॉस्ट या थोड़ा लॉस में एग्जिट। ओवरऑल फैंटास्टिक डे। आपको वापस ऐसे चाहिए तो आपको किधर मिलेगा, व्हाट्सअप कम्युनिटी जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे ज्वाइन करना। आप कल मंडे से आप भी एनालिसिस देख सकते हो।